हेलो एवरीवन, वेलकम टॉक्विध अब्दिल यूट्यूब चैनल, दोस्तो आज की अपडेट है टाटा स्टील की तरफ से, टाटा स्टील ने एडवडिजमेंट निकाली है, फॉर अस्पाइरिंग इंजीनियर्स प्रोग्राम 2023, डिटेल में सारी चीज़ें डिसकस इसी के साथ आज की वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं कौन सी पोजिशन के लिए यहाँ पर टाटा स्टील के अंदर रेक्रूटमेंट निकली है तो जसा के दोस्तो आपको यहाँ पर स्टीन के उपर भी दिख रहा होगा पोजिशन है इंजीनियर्स ट्रेनी लेकिन इंजीनियर्स ट्रेनी के अंदर specifically इन्होंने mention किया है in the area of CSID, computer science and information technology वाले यहाँ पर apply कर सकते हैं तो दोस्तो इसके अलावा यानि कि आप अगर civil से हो, mechanical से हो या और कोई brand से belong करते हो तो आप यहाँ पर active job updates देख सकते हो क्योंकि Tata Steel पर CSID वाले required है तो आप हमारी active job updates देख सकते हो उन वीडियो को देख लीजे और वहाँ पर आप apply कर सकते हो तो निराश होने की रीड नहीं है हमारी दूसरी वीडियो आपके लिए है ही तो वहाँ पर आप देख कर वीडियो देख कर आप apply कर सकते हो अभी बात करें दोस्तों Tata Steel की इस recruitment की तो यहाँ पर definitely engineer trainee eligible है कौन सी branch वाले CS और IT वाले program details की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर clearly mention है कि selected candidates को एक साल का training period यहाँ पर serve करना पड़ेगा successful अगर आपकी training period complete हो जाती है तो उसके बाद आपको 3 साल के fixed term basis पर assistant manager बनाया जाएगा Tata Steel के अंदर यानि overall एक साल training period का और 3 साल जो आपके fixed term basis के उपर है एक contract के basis के उपर है वो assistant manager के तौर पर यानि के यह permanent job नहीं है it is fixed term job तो इस बात को धियार नखिएगा उसके लाबा दोस्तों दूसरा segment है program details के बाद वो है function to be selected for यानि selected होते हो तो आपको किस काम के लिए utilize किया जाएगा तो must have completed or should be in final year student of B.E.B.T.E.C. in engineering in the following specified discipline या तो IT से होने चाहिए या तो computer science से होने चाहिए अगर आप M.C.A. M.S.C. के final year students है या आपने complete कर लिया है following discipline के अंदर जैसा के maths, statistics, physics, operational research तो आप definitely यहाँ पर eligible हो, apply कर सकते हो सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है के final year students भी यहाँ पर eligible है apply कर सकते है minimum educational qualification यानि आपने CSID तो किया लेकिन कितने minimum required marks से aggregate तो यहाँ पर इनों ने लिखा है candidates who have completed three-year diploma and directly joined second year of engineering and are in the final year of B.E. B.T.E.C. B.S.C. are also eligible पहली बात जैसा के हमने पहले भी बात कर ली इसकी must have attended full-time AICTE और UGC approved campus program यानि के part-time वाले यहाँ पर नहीं चलेंगे full-time वाले चलेंगे for general candidates must have scored minimum of 6.5 CGPA और 65 percentage जो भी आपकी scoring या percentage pattern है उसके इसाब से in B.E. B.T.E.C. यानि कम से कम आपके 65 percentage तो होने ही चाहिए for transgender PWD SCST candidate must have scored minimum 6 CGPA या उसके equivalent 60 percentage marks उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर clearly लिखा हुआ है preference will be given to the candidates who are in the state of जारखंड and Odisha यह बात यहाँ पर लिखी हुई है क्योंकि वहाँ से उनको नजदीक होगा उनका जो plant है वो इस वज़ा से यहाँ पर इन्हों पर फिफ्ट पॉइंट में लिखा है कि Odisha और जारखंड से अगर कोई देख रहा है तो definitely उनको apply करना चाहिए क्योंकि उनको preference दिया जाएगा age limit की बात करें दोस्तों age limit में यहाँ पर लिखा गया है इसके अलावा दोस्तों salary stipend क्या रहेगा तो दोस्तों training के दोरान आपको 30,000 पर मन्त का stipend रहेगा अच्छा amount है अगर आप CSI IT से belong करते हो और अभी आप ऐसे ही बैठे हो गर पर हो या final year में हो आप एक opportunity की चरह देख रहे है तो definitely आपको apply करना चाहिए 30,000 पर महीने आपको मिल जाएगा as stipend और अगर आप training कंप्लीट कर लेते हो यह तो 30,000 कब था जब आपका training period था नहीं एक साल का उसमें अगर आप training period कंप्लीट कर लेते हो तो आपको stipend की जग आप salary मिलेगी हो तो टोटल CTC होगा 6.24 लाक्स पर एनम यानि एक साल में 6,24,000 यह एक cost to company है enhanced salary अलग होती है यह आपको पता होना चाहिए उसके अलावा दोस्तों बात करें कि इस position के लिए apply कहाँ पर करना है दोस्तों तो application link आपको दोस्तों यहाँ पर screen के उपर भी दिख रही होगी official application form ही fill करना है official tatasteel.com.in website पर ही आपको जाना है वहाँ पर advertisement सबसे पहले बहुत detail में पढ़ देनी है आपको description के अंदर भी link मिल जाएगा वहाँ से भी आप पढ़ सकते हो उसके अलावा दोस्तों बात करें last date of submission of online application तो online application आपको last date है 3-3-2-0-30 यानि के 3 March तक आपके पास समय है apply करने का और आप सारे के सारे documents लेकर बेठिएगा वहाँ पर सारी चीज़े mention होगी और जो भी form के अंदर required होगा सारे documents आपके पास होने चाहिए आपका selection कौन से basis पर होगा तो यहाँ पर इनोंने लिखा है eligible candidates will undergo an online cognitive and technical test उसके बाद जो shortlisted होगे उनका interview लिया जाएगा interview in person भी लिया जा सकता है आमने सामने या फिर interview आपका virtually भी लिया जा सकता है ऐसा यहाँ पर mention किया है notification के अंदर उसके अलावा दोस्ते एक बहुत important point लिखा गया है कि अगर आपको इस position में apply करने के दौरान कुछ भी communication करना है या कुछ भी problem आ रही है तो आप career at the rate tatasteel.com mail id पर अपनी जो भी query है वो आप भेज सकते हो definitely वो reply करेंगे important point ये भी है दोस्तों के tatasteel hiring के दौरान किसी भी amount की requirement नहीं करता तो किसी को भी एक रूपिया भी नहीं देना यहाँ पर इनोंने लिखा है tatasteel और its hiring partners do not ask candidate to deposit money for any job offer यानि ऐसा बहुत बार लोग fraud करते हैं कि job के बदले में पैसे ले ले लेते तो tatasteel ने कहा है कि job के बदले आपको एक भी रूपिया देने की नीड नहीं है अगर कोई ऐसा कर रहा है definitely tatasteel के नाम से तो वो fraud कर रहा है उससे बच कर रहना चाहिए ठीक है दोस्तो तो इसी के साथ आज की वीडियो को एंड करते हैं उम्मीद करता हूँ कि update आपको valuable लगी होगी आपके जो भी CS IT के friends है उनको आप share कर सकते हूँ जारखन ओडिशा वाले तो खास apply कर रहा ही है मिलते हैं दोस्तो नेक्स अप्डेट में इसी के साथ आज की वीडियो को एंड करते हैं बाई टेक केर